चलिए आज breakfast में बनाते हैं ये avocado toast जो कि बहुत वायरल हो रहा है। तो उसके लिए लिया है मैंने avocado. Avocado पका हुआ होना चाहिए। पके हुए avocado की निशानी होती है कि उसका देखिए छिलका इस तरीके से डार्क होता है, ग्रीन नहीं होता, ब्राउन हो जाता है, ब्लैकिश ब्राउन, और ये थोड़ा सॉफ्ट होता है, इजीली कट जाएगा। ये देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। ये इसका जो बीज है मैं इसको रिमूव कर दूँगी और बहुत इजीली रिमूव हो जाएगा। और उसके बाद हम इसको स्कूप आउट करेंगे। इसको जब हम स्कूप करेंगे ना तो ये बहुत इजीली स्कूप हो जाएगा, एकदम बटर की तरह सॉफ्ट होता है। शायद इसीलिए इसको मक्खन फल भी कहा जाता है। और ना इसके अंदर कोई टेस्ट नहीं होता अपना। इसको अगर आप इसी तरीके से खाकर देखेंगे ना तो इसका टेस्ट वैसे होता है जैसे हम घर में मक्खन निकालते हैं ना तो मक्खन का जिस तरीके का टेस्ट होता है Creamy उसी तरीके का। मैंने इसको मैश कर लिया है, बहुत इजीली मैश हो जाएगा। इसके अंदर टमाटर, हरी मिर्ची, प्याज डाला है। अब मैं स्क्वीज़ करूँगी आधा नींबू और अब इसके अंदर डालते हैं ये काली मिर्च और नमक। साथ में इसके अंदर मैं डालूँगी ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। बस इसको मिक्स कर देंगे। ये जो अब हमारा मिक्सचर बना है ना, इसको गुआकामोली कहते हैं। आप इसको और भी पतला बना सकते हैं। मैश करने की जगह मिक्सर में ग्राइंड कर लीजिए, वो एक सॉस बन जाएगा, avocado सॉस, जिसको आप नाचोज़ के साथ खा सकते हैं। अब ब्रेड को हम सेक लेते हैं। वैसे avocado toast बना के लेने के लिए ना गार्लिक ब्रेड चाहिए होता है, लेकिन मुझे गार्लिक अपने सैंडविचेस में पसंद नहीं, तो मैं नॉर्मल ब्राउन ब्रेड को ही इस तरीके से बटर लगा के मैं सेक रही हूँ। अगर आपके पास टोस्टर है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ इसी तरीके से ब्रेड्स को क्रिस्प कर लीजिए। और अब मैं स्प्रेड करूँगी इसके ऊपर अपना ये गुआकामोली या फिर avocado को मिक्सचर, बहुत अच्छे से इसको स्प्रेड कर लीजिए। और फिर जिस भी शेप में आपको कट करना है कट करिए, या फिर जैसे आपको खाना है वैसे खाइए। बहुत ही हेल्दी लगेगा आपको खाने के बाद और बहुत ही खट्टा स्पाइसी टेस्ट आएगा, इंडियन टेस्ट लगेगा आपको, बहुत फेमिलियर लगेगा। और मुझे तो खाकर बहुत टेस्टी लगा। मैंने जब फर्स्ट टाइम ट्राई किया था ना, मुझे तभी बहुत अच्छा लगा और उस दिन के बाद से कम से कम वीक में दो बार मैं breakfast में ये avocado toast बनाती ही बनाती हूँ। आप भी एक बार ट्राई करिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगा। बाय।